तिरुपति मंदिर में लड्डू में मिलावट को लेकर संतों से लेकर आम भक्तों में भारी गुस्सा है। एक तरफ जहां मिलावट की साजिश रचने वालों पर कड़े एक्शन की मांग हो रही है, तो दूसरी तरफ मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण का भी विरोध शुरू हो गया है। विश्व हिंदू परिषद ने मंदिरों पर सरकारी कब्जा तुरंत खत्म करने की मांग की है। इसी के साथ ही आंध्र प्रदेश के तिरुपति में विहिप के केंद्रीय मार्गदर्शक मंडल की एक बड़ी बैठक हुई। इस बैठक का एजेंडा लड्डू में चर्बी मिली घी के इस्तेमाल को लेकर था। विहिप नेताओं ने आरोप लगाया है कि जगन मोहन सरकार ने मंदिरों को भी नहीं बख्शा और लड्डू बनाने में घटिया सामग्री और पशुओं की चर्बी का इस्तेमाल किया। विहिप की मीटिंग में मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण को लेकर भी चर्चा हुई। विहिप की क्या कुछ मांगे थी, आइए जानते हैं। यह है वी एच पी की मांग। सुप्रीम कोर्ट लड्डू कांड का स्वतः संज्ञान ले, इस अपराध में शामिल लोगों की जल्द पहचान की जाए, निश्चित समय के अंदर सुनवाई कर दोषियों को कड़ी सजा मिले। वहीं हिंदू मंदिरों को सरकारी नियंत्रण से भी मुक्त किया जाए। राज्य सरकारें सनातनी लोगों को ही मंदिरों का काम काज सौंप दे। दूसरी तरफ घी में चर्बी की मिलावट को लेकर जांच भी तेज हो गई है। केंद्र सरकार भी इस मामले में सक्रिय हो गई है। केंद्र ने तिरुपति मंदिर को घी सप्लाई करने वाली एक कंपनी को शो कॉज नोटिस जारी किया है। बताया जा रहा है घी सप्लाई करने वाली चार कंपनियों के सैंपल लिए गए, जिनमें से एक कंपनी का सैंपल क्वालिटी टेस्ट में फेल हुआ। अब उस कंपनी को केंद्र की तरफ से नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। हालांकि जिस कंपनी को नोटिस जारी किया गया उसका नाम का खुलासा फिलहाल नहीं किया गया है। इस मामले को लेकर आंध्र प्रदेश की सियासत भी गर्मा गई है। बता दें कि राज्य के deputy cm pawan kalyan इस मामले को लेकर पश्चाताप कर रहे हैं। pawan kalayan ग्यारह दिन का पश्चाताप कर रहे हैं। pawan kalayan ने मंगलवार को मंदिर की सीढ़ियां साफ की। इसी के साथ ही अपनी तपस्या के दौरान उन्होंने देवताओं से माफी भी मांगी। तो वहीं इस मामले में सामने आने के बाद से और निशाने पर लगातार रही जगन मोहन रेड्डी की पार्टी इस मामले में खुद को फंसाए जाने का आरोप लगा रही है। पार्टी के नेताओं ने केंद्र सरकार और सुप्रीम कोर्ट से इस मामले की निष्पक्ष जांच कराने की मांग की है। आइए आपको बताते हैं कि किसका नियंत्रण है मंदिर पर। नियंत्रण पर रण, दो हज़ार मठों पर सरकार का नियंत्रण। मंदिरों की आय का चार फीसदी हिस्सा सरकार लेती है। सरकार को संपत्ति का हिसाब देना होता है। tirupati balaji में सालाना तेरह सौ करोड़ का चढ़ावा होता है। पचासी फीसदी धनराशि सरकार के खजाने में चली जाती है। सिद्धिविनायक मंदिर में सालाना बत्तीस करोड़ का चढ़ावा होता है। तीस फीसदी हिस्सा सरकार के खजाने में चला जाता है। ये हुई बात नियंत्रण की। आगे बात करें तो करोड़ों भक्तों से जुड़ा ये मामला फिलहाल सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई है। याचिका में मामले की जांच के लिए एस I T जांच की मांग भी की गई है। फिलहाल भक्त गुस्से में हैं और सनातन के खिलाफ हुई इस साजिश में कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। इस वीडियो पर अगर आपकी कोई राय है तो कमेंट सेक्शन में बताना हमें ना भूलें। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बने रहे Republic Bharat के साथ।